सालों पुरानी दोस्ती में आई दरार, दीपिका से फलक ने क्यों बनाई दूरी, बोली नफरत करती हूँ। टीवी इंडस्ट्री में दीपिका कक्कड़ और falaknaj की दोस्ती तो जगजाहिर रही, दोनों साथ में ससुराल सिमर का में नजर आई थीं। फलक सीरियल में जाह्नवी का रोल अदा किया था। शो के दौरान दोनों के बीच इतनी अच्छी बॉन्डिंग हुई कि इनकी दोस्ती की मिसाल हर कोई देने लगा था। फिर दीपिका की शादी हो गई, वह परिवार में बिजी हो गई। बीते साल दीपिका की ननद सबा की मौदहा उत्तर प्रदेश में शादी हुई थी। इसकी सारी तैयारियां दीपिका ने की थी। इस दौरान फलक संग दीपिका की बात कम होने लगी। आज दोनों ही एक दूसरे से बात करने से कतराती हैं। दोनों की दोस्ती खत्म हो चुकी है। हाल ही में फलक ने दीपिका संग फ्रेंडशिप पर खुलकर बात की। ई टाइम्स को दिए इंटरव्यू में फलक ने कहा, लाइफ में कभी-कभी ऐसा हो जाता है जब आप किसी के साथ अच्छी दोस्ती में रहने के बावजूद सालों बाद भी अलग हो सकते हो। और कई बार ऐसा भी होता है जब आप कुछ ही मिनटों की बातों में किसी के साथ कनेक्शन महसूस करने लगते हो। ब्रांड्स और कनेक्शन यूनिवर्स तय करता है। यह काफ़ी डीप होते हैं, पर लाइफ में वो वक्त भी आता है जब लोगों की प्रियोरिटी बदल जाती है और मैं उस केस में किसी का दूसरा ऑप्शन नहीं बन सकती। जब कोई फ्री होगा तभी बात करेगा मुझसे। जब मैं परेशान में थी तब तुमने मेरा साथ नहीं दिया, ना तुम मेरे लिए खड़ी हुई, ना ही तुमने मुझे सपोर्ट दिया, फ़ोन तक नहीं किया। ऐसे लोगों के साथ मुझे कोई रिश्ता नहीं रखना है। जब आप परेशानी में होते हो तो दुश्मन भी आपके सपोर्ट में खड़े हो जाते हैं, आपसे पूछते हैं कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। मैंने उसके साथ काफ़ी अच्छे मोमेंट्स बनाए, दीपिका कक्कड़ ने कहा। मैंने उसके साथ काफ़ी अच्छे मोमेंट्स बनाए, दिल का रिश्ता था तो कोई बात नहीं, आप अपनी ज़िंदगी में खुश रहो, हम अपनी में हैं। हमारा रिश्ता रातों रात ही ख़त्म नहीं हुआ, धीरे धीरे दूरियां आई, उनकी साइड से प्रियोरिटी बदली, मेरी साइड से नहीं। मेरी शादी नहीं हुई है अभी तक, यह बात फलक ने हंसते हुए कही। तो दोस्तों कैसी लगी न्यू अपडेट हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।